मेरे प्यारों बात ऐसी है कि हसी मजाग तक तो ठीक है लेकिन एक फेक वाट से मैसिज को फॉर्वार्ड करने से किसी एक आदमी की भी जान चली जाए तो ये मैटर विचार नहीं हो जाता इस पर बहुत सोचने के दरूत है और यहां तो 24 प्लस लोगों की जान चली गई है एक फेक मैसिज को फॉर्वार्ड करने से जी हां महराष्ट के धुले जिले में एक मैसिज वाइरल हुआ है जिसमें ये बताए गया है कि दोसों लोग आग गुम रहे हैं और बच्चे को किड्नैप कर रहे हैं ऐसे में इस मैस कर दोस्ता एख नहीं है जब तो को मर नहीं जाता है क्यवल एक ही नहीं कम से अठाइस आत्मियों की जान चली गई है दुले उसी तरह किसए पाइब गोने ज़ाए गुए испak 벗ुरिया कुछ में काई पहल से बूर्इ तरह कोई में पहुंच गया आसम में है और यह देश देखरें हैं एक और लिकार ऑने धिन्होंने वोह नहीं मतलब जाएं तो लोग किटनैपर समझ के भीड हमें भी मार सकती है ये हो सकता है देख रहे हो वो यकीन नहीं कर रहे हैं किसी पे इतने घबराई हुए बात भी ठीक है यार किटनैपर घूम रहे हैं तो सही है लेकिन मैसिज की पुष्टी तो कर लो लेकिन नहीं उन्हें सिर्फ डर है संदे है और वो किसी को भी पकड़ रहे हैं डर रहे हैं पैनिक हो रहे हैं और उनको मार रहे हैं पुलिस बहुत घबराई हुई है परेशान है कि इसमें क्या करें पुलिस ने कई लोगों को अरेस्ट किया है और उन पर सिधर मडर का चार्ज लगाया है ऐसा नहीं है कि भीड ने अटैक किया तो छोड़ दिया नहीं पुलिस भी अपनी तरह से बहुत काम कर रही है यहाँ पर सरकार ने भी वाटसेप से कहा है कि भी हमें जवाब दो इन फेक वाटसेप मैसेज से क्या हो रहा है तो नहीं बुरा हाल हो गया कि लोगों की जान जा रही है वाटसेप मैसेज ने भी जवाब दिया पूरा लेंड दिया सोटकर ने बतायता हूँ कि हमने अपनी तरह से पूरे उपाय की हैं हम कर रहे हैं, हमने group message में बहुत सारे restrictions लगाए हैं हमने message में forward कर label लगा दिया है तक कि पता चल जाए कि ये forward क्या गया है किसी ने लिखा नहीं है तो इस तरह की चीज़े हमने किये अपने से कर रहे हैं, लोगों को aware करना है पुलिस ने भी बहुत सारी जानकारिया अपडेट की हैं कि ऐसे message पर यकीन ना करें और किसी पर भी संदेव अगयरा हो तो पुलिस को report करें अपने आप से कोई action न लें, कानून को हाथ में न लें, तो ये सब चीज हो रही है खेर, ये fake WhatsApp message और ये जलती किसकी है, पता है, आपकी आप किसी भी message को बिना पुष्टी के, सिर्फ पढ़के कुछ फोटोज आगए, उनको देखके आप forward कर देते हो, सारे गुरूप में दोस्तों को, यारों को, और इस दुनिया में अधिकतर जो IQ वाले लोग हैं, असी IQ वाले लोग हैं, और असी IQ वाले वो लोग होते हैं जो सिर्फ देखकर और सुनकर यकीन कर लेते हैं, किसी भी news पर किसी भी बात पर रहे कि हाँ, ये सच है वो cross check नहीं करते हैं और ऐसे लोग इन message को और forward कर देते हैं, और ऐसा विक्राल रूप ले लेता है, जहां पर लोगों की जान जा रही है, बहुत बड़ी बात है मुझे विकारी मरा था, उसके 5-6 बच्चे थे, अब वो भूके मर रहे हैं तो ये हालत हो रही है, बुरी, तो मैं आप लोगों से निवेधन करूँआ, कि प्लीज किसी भी message को forward करने से पहले उस पर सोच लें विचार करने, पुष्टी करने चब जाके उसको forward करें और जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो लोगों को भी रोकें कि ऐसे message को forward ना करें और कोई भी दिक्कर पर इसानी हो, तो प्लीज को आप सूचना दे सकते हो, तो प्लीज, एक ही काम हो सकता है आप ही कर सकते हो, आप ही हो जो इसे रोक सकते हो, आप किसी भी message को forward करने से पहले उसके पुष्टी कर लें, कि सच है कि जूटे क्या है, आपको 100% sure हो जाता है कि हाँ correct है रहे तो, तब जा कि आप उसको forward करो, वरना मत करो, रहने दो लोग को समझाओ, जो आपको forward करता है, उसको कहो कि क्या है यारी, बिना पुष्टी कैसे क्यों भेज दिया, वरना क्या होगा पता है, यह जो वाटसेप ने, जो टेक्नोलोजी ने, फेक न्यूज की ने, यह जो रूप ले लिया है ना, समय के साथ इतना विक्राल रूप ले लेगा कि रोकने में नहीं आएगा, और ऐसा भी हो सकता है कि इसके सिकार आप और हम बन जाएं जी हाँ, तो प्लीज आपसे निवीदन है कि इन फारवार्ड इस मैसेज को रोकी है, फेक मैसेज को रोकी है और लोगों को भी कहिए कि ऐसे मैसेज को फारवार्ड ना करें प्लीज, पढ़े लिखो लोगों से विशेश कर कहुँगा की लोगों को रोकें इन फेक मैसेज पर विश्वास करने से रोकें आप ही हो जो इन्हें रोक सकते हो